शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ जानी पहचानी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपके लिए लेकर आया है 91.2 एफएम पर Hello Haldwani. Hello Haldwani एक सामुदायिक रेडियो है जिसे कि आप 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर सुन पाते हैं और इस रेडियो को आप तक लेकर आता है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय। इस रेडियो पर हम समुदाय और समाज की जानकारी के लिए और जागरूकता के लिए कई तरह के कार्यक्रम लेकर आते रहते हैं। तो वहीं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से जुड़े हुए विद्यार्थियों की जानकारी के लिए भी कई तरह के कार्यक्रम इस रेडियो पर हम लेकर आते रहते हैं। और ऐसे ही एक कार्यक्रम के साथ आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के रसायन विज्ञान विभाग से डॉक्टर रुचि पांडे। और इनकी जानकारी का जो विषय है आज का वो है आवर्त सारणी में नए तत्वों की खोज। दोस्तों, आवर्त सारणी में निहोनियम, मॉस्कोवियम, टेनेसाइन और ओगेनेशन नाम के चार नए तत्व शामिल हुए हैं। तो इनकी आवर्त सारणी में क्या एटॉमिक संख्या है और किस तरह की इनकी प्रकृति होती है, इन तत्वों की खोज कहाँ पर हुई है और इसके अलावा भी कई तरह की जानकारियाँ इस कार्यक्रम में रहने वाली हैं। तो पेश है आपके लिए ये कार्यक्रम।
हेलो लर्नर्स 91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का कम्युनिटी रेडियो। Hello Haldwani. मैं डॉक्टर रुचि पांडे, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट से आज आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ आवर्त सारणी से जुड़े कुछ रोचक जानकारियाँ, जिसका विषय है आवर्त सारणी में सिलेक्टेड चार नए तत्वों की खोज। आवर्त सारणी तत्वों का एक समूह है। वर्तमान में इस समय आवर्त सारणी में टोटल 118 तत्व ज्ञात है, जिनके अलग अलग गुण हैं। 118 तत्वों में 94 तत्व प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। जैसे जैसे विभिन्न तत्वों की खोज की जा रही है, वैज्ञानिकों ने इन तत्वों के गुणों के बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त की है। अब दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि रासायनिक तत्व क्या है? तो रासायनिक तत्व रसायन शास्त्र के निर्माण के खंड है। वे ब्रह्मांड के सभी सामान्य पदार्थों को बनाते हैं। कह सकते हैं कि जैसे एक ऑक्सीजन एक तत्व है, जो ब्रह्मांड में तीसरा पाए जाने वाला सबसे प्रचुर तत्व है। जैसे कि आप इसे पानी में या कई अणुओं में पा सकते हैं। पानी जैसे कहते हैं जल ही जीवन है, और जल ही जीवन के लिए हमें जो जल का सूत्र होता है H2O को फॉलो करना पड़ता है। H2O में ऑक्सीजन है, तो जल ही जीवन है और उसे जीवित रखने के लिए हमें तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, और ये सारे तत्व हमारे आवर्त सारणी में पाए जाते हैं। इन तत्वों का निर्माण होता है कुछ फंडामेंटल पार्टिकल्स से होता है। ये फंडामेंटल पार्टिकल्स प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होते हैं। प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होता है नाभिक में उपस्थित होते हैं जिसमें प्रोटॉन पर सकारात्मक विद्युत आवेश यानी कि पॉजिटिव आवेश होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्तीय कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं जिन पर ऋण आवेश होता है। ये बहुत छोटे और हल्के होते हैं और नाभिक के सराउंडिंग में परिक्रमा करते हैं। तो ये तो हुई तत्वों की जानकारी। बट इन तत्वों की जो खोज की गई है और ये सारे तत्व आवर्त सारणी में रखे गए हैं। तत्व क्या है ये तो हमें पता चल गया कि तत्व का मतलब जो फंडामेंटल पार्टिकल्स से मिलकर बने हुए हैं। प्रश्न उठता है कि आवर्त सारणी क्या है? आवर्त सारणी वास्तव में तत्वों का एक ग्रह है। इसको हम तत्वों का ग्रह मान सकते हैं जहाँ सारे तत्व उपस्थित होते हैं। रसायन विज्ञान में तत्व जो होते हैं सब के सब आवर्त सारणी में ही उपस्थित होते हैं। ये सभी तत्व आवर्त सारणी में एक रूप से व्यवस्थित रहते हैं। 1869 में मेंडलीफ ने आवर्त सारणी की खोज करी, जिसने बताया कि तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक के आधार पर रखा जाएगा। ऐसा नहीं है कि तत्वों की खोज करने के लिए मेंडलीफ ने ही केवल योगदान दिया। बहुत से पहले इससे साइंटिस्ट हुए थे, जैसे कि डॉबनियर हुए थे, न्यूलैंड हुए थे, इन्होंने भी आवर्त सारणी की खोज में महत्वपूर्ण योगदान दिया। परंतु कुछ न कुछ गलतियों के कारण ये आवर्त सारणी को सही रूप से, व्यवस्थित रूप से एक्सप्लेन नहीं कर पाए। जो पुरानी आवर्त सारणी थी मेंडलीफ की, उसने भी आवर्त सारणी को उनके परमाणु भारों के आधार पर व्यवस्थित करा। बहुत समय तक आवर्त सारणी परमाणु भार के आधार पर व्यवस्थित तत्वों का एक गण थी, परंतु इस आधार पर रखने से तत्व कोई नए तत्व की खोज या कुछ अन्य तत्वों के गुणों में व्यवस्था क्रम सही नहीं हो पाया। इसलिए बाद में धीरे धीरे सैन्य सैन्य खोज होती रही और एक नई आवर्त सारणी, जिसे new form of periodic table के नाम से जाना जाता है या new form of Mendeleev periodic table के नाम से जाना जाता है, की खोज हुई, जिसमें तत्वों को उसके परमाणु क्रमांक के आधार पर रखा गया। ये तत्व परमाणु क्रमांक के आधार पर रखे जाते हैं और आवर्त सारणी में जो तत्व रखे जाते हैं वो मुख्यतः आवर्त और ग्रुप में रखे जाते हैं। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कॉलम जो होते हैं उनको क्या कहते हैं? पीरियड्स एंड ग्रुप, आवर्त और समूह के नाम से रखे जाते हैं। दिसंबर 2015 में एलिमेंट 113, 115, 117 और 118 की डिस्कवरी हुई। ऑफिशियल तौर पर International Union of Pure and Applied Chemistry ने आधिकारिक रूप से इन चार तत्वों की खोजों को मान्यता दी। कुछ समय के पश्चात 2016 जून में सार्वजनिक रूप से यह घोषित किया गया कि आवर्त सारणी में ये तत्व जोड़े जाएँगे। तो कहने का मतलब है आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक 13, 15, 117 और 118 तत्वों को आधिकारिक रूप से जो जगह मिली वो 2016 जून में मिली। प्रश्न ये उठता है कि रसायन शास्त्र में जो इन तत्वों की खोज करी गई वो तत्व कौन थे और इनके नाम कैसे रखे जाते हैं। हमने कहा परमाणु क्रमांक 113, 115, 117, 118 की खोज करी गई, तो इन तत्वों के कुछ नाम तो होंगे। तो इन तत्वों के नाम कैसे रखे जाते हैं अब मैं आपको यह बताती हूँ। जैसे कि परमाणु क्रमांक 113 है, 117 है, 115 है, 118 है। इन तत्वों को मुख्य रूप से उनके आविष्कार होने वाली जगह के आधार पर रखा गया। उनका जो नाम रखा गया जहां पर आविष्कार हुआ है उस जगह के नाम के आधार पर रखा गया, उस क्षेत्र के नाम के आधार पर रखा गया। जैसे परमाणु क्रमांक 113 का नाम है निहोनियम। निहोनियम जो नाम आया निहोन से आया। निहोन जिसका अर्थ जापानी में होता है जापान। इससे सिद्ध हो रहा है कि ये कहाँ डिस्कवर्ड किया गया, जापान में। और इसका जो प्रतीक है कैपिटल एन स्मॉल एच। वैसे भी आपको एक बताती हूँ मैं आपको कि आवर्त सारणी में जो तत्वों के जो सिंबल्स होते हैं, उनका प्रतीक होते हैं, उनका पहला लेटर कैपिटल और दूसरा लेटर क्या होता है, स्मॉल होता है। तो इसका जो सिंबल है एन और एच। दूसरा जो तत्व जिसका परमाणु क्रमांक 115 है, इसकी खोज की गई, उसका नाम है आपका मास्कोविनियम। मास्कोविनियम नाम से ही क्लियर हो रहा है कि यह मास्को क्षेत्र में खोज के द्वारा सामने आया, जिसका सिंबल है कैपिटल एम स्मॉल सी और इसका परमाणु क्रमांक 115 है। इसी तरह एलिमेंट 117 को टेनेसिन नाम दिया गया। टेनेसिन क्योंकि इसे टेनेसी में ओक रिज नेशनल लेबोरेटरीज में बनाया गया। इसी तरह एलिमेंट 118 को ओक नेशन नाम दिया गया। ओक प्रतीक है यूरी ओगेनेशियन के लिए और इस ओगेनेशन की जो खोज है रूसी टीम ने की थी, अर्थात परमाणु क्रमांक 118 की जो खोज है रूसी टीम ने करी थी। ये तो क्लियर हो गया कि हमारे इन तत्वों के नाम उनके खोजी गए स्थान के आधार पर, खोजे गए क्षेत्र के आधार पर रखे जाते हैं और ये सभी तत्व एक्चुअल में सुपर हैवी एलिमेंट्स कहलाते हैं। प्रश्न उठता है कि सुपर हैवी एलिमेंट्स अर्थात भारी तत्व क्या होते हैं। भारी तत्व से नाम से ऐसा लग रहा है कि ये बहुत भारी होते होंगे। एक्चुअल में ये बहुत भारी नहीं होते हैं। ऐसा माना जाता है भारी धातु शब्द तत्व के उनके परमाणु भार 92 से 102 और उच्च घनत्व को दर्शाता है। वास्तविकता में अत्यधिक भारी तत्व प्रकृति में होते ही नहीं है, क्योंकि अत्यधिक भारी तत्व बहुत लॉन्ग पीरियड तक स्टेबल नहीं हो पाते। उन भारी तत्वों का निर्माण प्रयोगशाला में ही किया जाता है। प्रश्न उठता है कि ये तत्व प्रयोगशाला में कैसे निर्मित किए जाते होंगे। एक्चुअल में वैज्ञानिक एक आवश्यक तत्व को दूसरे तत्व के आयनों में अटैक करके एसिलेटर नामक मशीन का प्रयोग करते हैं, जिससे आयनिक चार्ज पार्टिकल जब आपस में टकराते हैं तो उनके नाभिक आपस में जुड़ सकते हैं और जुड़ जाने से एक नए तत्व का निर्माण होता है। अर्थात ये जो तत्व है जब प्रयोगशाला में खोज किए गए, जिनका परमाणु क्रमांक मैंने आपको बोला 113, 115, 117 और 118 है, कृत्रिम रूप से बनाए गए तत्व हैं, तो इनकी खोज करने के लिए एक चार्ज पार्टिकल्स का न्यूक्लियस दूसरे के साथ जुड़ जाता है और ये कृत्रिम रूप से बनाए गए तत्व रूप में जाने गए। परंतु इन तत्वों का एक विशेष गुण होता है, ये तत्व क्षय होने से पहले केवल एक सेकंड के अंश के रूप में मौजूद होते हैं। कहने का मतलब है इनका आधा जीवन, जिसे हम हाफ लाइफ पीरियड कहते हैं, वो क्या है, एक सेकंड है। जैसे कि हम एग्जाम्पल के तौर पर दे सकते हैं निहोनियम, अभी बताया मैंने आपको निहोनियम जिसका परमाणु क्रमांक 113 है और सिंबल एनएच है। निहोनियम की जब खोज करी गई तो उस समय उसका निर्माण के टाइम काफी ऊर्जा का क्षय हुआ और क्षय होने के साथ साथ उसका जीवन काल केवल 10 सेकंड का था। इस तरह से आवर्त सारणी में नए तत्व की खोज होती है और पहले से छूटे गए आवर्त सारणी में स्थान पर उनके परमाणु क्रमांक के आधार पर तत्वों को वहां पर स्टेबलाइज कर देते हैं। धन्यवाद। आशा करती हूँ आप लोगों को आवर्त सारणी में नए तत्वों की खोज की जानकारी पसंद आई होगी। इसके पश्चात कुछ नई रोचक रसायन विज्ञान से लेकर जानकारियों को लेकर पुनः प्रस्तुत होंगे। धन्यवाद। Have a nice day.